नमस्कार दोस्तों, मैं हेतल चूड़ासमा Ajayastromoneyguru में आपसे मुखातिब हुई हूँ। आज दिनांक 30 मई 2023 दिन मंगलवार है। आज के शो की शुरुआत हम एक अच्छे वाक्य से करते हैं। किसी भी देश की असली ताकत उसके किसान और जवान होते हैं। अब आगे देखें तो दोस्तों, यह Ajayastromoneyguru चैनल कृषि विषयक जानकारी देता है। साथ साथ देश का ऐसा पहला चैनल है जो बयालीस commodities पर आपको लगातार अपडेट देता रहता है, विश्लेषण देता रहता है। आप हमारे चैनल पर बने रहिए और साथ साथ इसको सब्सक्राइब और लाइक भी अवश्य कीजिए। आज मैं आपके सामने देश और दुनिया की कृषि विषयक जानकारी लेकर हाजिर हुई हूँ, जिसमें आज हम दलहन समीक्षा में मसूर, उड़द, मूंग और तुअर की समीक्षा को विस्तार से जानेंगे। अब दोस्तों, पहले मसूर समीक्षा में देखें तो हालाँकि मसूर का दबाव बहुत ज़्यादा उत्पादक मंडियों में नहीं है, लेकिन अन्य दलहनों की बिक्री ठप पड़ जाने से मसूर दाल की मिलिंग करने वाले भी कारोबारी माल कम खरीद रहे हैं। दूसरी ओर बीमागंज भोपाल लाइन में किसानी माल की थोड़ी आवक बढ़ जाने से वहां से बिकवाली का प्रेशर बन गया है। यही कारण है कि पिछले चार पाँच दिनों के अंतराल में पचास रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट मसूर में आ गई है, लेकिन अब यहाँ बाजार आकर ठहर जाएगा। वर्तमान में पाँच हज़ार नौ सौ पचास से पाँच हज़ार नौ सौ पचहत्तर रुपये की बिल्टी में मसूर लाभ दे जाएगी, क्योंकि विदेशी मटर जो 200 से 250 रुपये नीचे बिक रही थी वह पचास रुपये ऊपर बिक रही है। अब दूसरी उड़द की समीक्षा को विस्तार से देखें तो सरकार का प्रेशर उड़द की महंगाई को रोकने की कार्यवाही चल रही है, लेकिन उड़द का स्टॉक किसी भी मंडियों में नहीं है तथा वर्तमान में बर्मा से आयात करने पर काफ़ी महंगी पड़ रही है। आयातक नए सौदे भी कम कर रहे हैं। चेन्नई में भी ज़्यादा माल नहीं है। यही कारण है कि गत सप्ताह नीचे में एस क्यू आठ हज़ार आठ सौ रुपये बिकने के बाद एस क्यू नौ हज़ार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल पर जा पहुंचा है। इसी तरह एफ ए क्यू के भाव भी आठ हज़ार दो सौ रुपये बिक गया है। इन परिस्थितियों में उड़द का व्यापार हर भाव में करते रहना चाहिए। माल की कमी से अभी घटने वाली बात नहीं है, क्योंकि नई फसल घरेलू निकट में आने वाली नहीं है। दोस्तों, यह Ajayastromoneyguru चैनल आपको देश और दुनिया की पल पल की कृषि विषयक जानकारी देता रहता है, तो इसे लाइक और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। अब आगे तीसरी मूंग समीक्षा को विस्तार से देखें तो पुरानी मूंग शॉर्टेज में ज़रूर है, लेकिन अब धीरे-धीरे प्रांतवार फसलें आने से बाजार लगातार टूटने लगे हैं। नीचे के भाव से बाजार 200 से 300 तेज हो गए हैं। अभी भी दाल धोया एवं छिलका की बिक्री अनुकूल नहीं होने से मिलों की खरीद कम हो रही है तथा अगले सप्ताह मध्य प्रदेश सरकार द्वारा 2 लाख मीट्रिक टन मूंग बेची जानी है और उसके टेंडर साप्ताहिक बिक्री के चल रहे हैं, जिसके बाजार आगे टिकना मुश्किल लग रहा है। इसलिए ज़रूरत के अनुसार ही माल खरीदना चाहिए। हल्के भारी माल ज़्यादा मंडियों में बिकने के लिए आ रहे हैं, जो बाजार को तेज होने देंगे।
अब चौथी तुअर समीक्षा को विस्तार से देखें तो वास्तविकता यह है कि तुअर शॉर्टेज में आ गई है, जिससे चेन्नई दिल्ली कारोबारी हर भाव प्रतिस्पर्धात्मक मांगने लगे हैं, जिस कारण तुअर के भाव एक सप्ताह के अंतराल नीचे में नौ हज़ार सौ रुपये बिकने के बाद नौ हज़ार आठ सौ रुपये प्रति क्विंटल लेमन क्वालिटी की हो गई है। रंगून से कोई तुअर दिल्ली के पड़ते से पाँच सौ रुपये ऊपर मिल रही है तथा वहां से लोडिंग लेट हो गई है। अभी हाल में ही साठ से सत्तर डॉलर प्रति टन और बढ़ाकर भाव वहां बोलने लगे हैं। आगे देखें तो तुअर की कोई फसल आने वाली नहीं है तथा आगे खपत को देखते ही अगले एक दो दिनों के अंतराल में ही लेमन तुअर सौ रुपये प्रति क्विंटल को पार कर सकती है तथा दाल में भी इस इसी अनुपात में तेजी आने की संभावना जताई जा रही है। दोस्तों, आज दलहन समीक्षा में मसूर, उड़द, मूंग और तुअर की समीक्षा में आपको विस्तार से जानकारी मिली होगी। दोस्तों, यह Ajayastromoneyguru देश का ऐसा पहला चैनल है जो बयालीस commodities पर आपको लगातार अपडेट देता रहता है, विश्लेषण देता रहता है। आप हमारे चैनल पर बने रहिए और साथ-साथ इसको सब्सक्राइब और लाइक अवश्य कीजिए। अब मैं आपकी दोस्त हेतल विदा लेती हूँ। धन्यवाद।